Hello guys, welcome to my channel digital Pasha. Guys, आज के इस वीडियो के अंदर हम ये समझ के लेंगे कि गूगल ऐड के कैंपेन को हम कैसे सेटअप करते हैं। इसके पहले का जो वीडियो था हमने वहां पर कैंपेन का ओवरव्यू देखा था कि कैंपेन क्या होता है, कैंपेन के अंदर सेटिंग्स क्या होती है, एड ग्रुप के अंदर क्या सेटिंग्स होती है, एड कॉपी के अंदर क्या सेटिंग्स होती है। अब हम एग्जाम्पल लेंगे एक मैजिक ब्रिक, एक प्रॉपर्टी लिस्टिंग प्लेटफॉर्म है, उसका एग्जाम्पल लेकर के हम कैंपेन की स्ट्रैटेजी बनाएंगे और उस स्ट्रैटेजी को हम अपने कैंपेन के अंदर इंप्लीमेंट भी करेंगे। तो चलो हम चलते हैं हमारे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। सो गाइज, यहाँ पर हमने कैंपेन क्रिएट किया था लास्ट टाइम और हमने जिस कैंपेन की ओवरव्यू देखा था कि उसके अंदर क्या-क्या सेटिंग्स रहती है। नाउ अब हम कुछ एग्जाम्पल के साथ में जाते हैं। तो देखो, आप ये देख सकते हैं, आप ये प्रॉपर्टी लिस्टिंग प्लेटफॉर्म है मैजिक ब्रिक, और यहाँ पर बहुत सारे टाइप की प्रॉपर्टी दिखाई दे रही है। अगर आपको मैजिक ब्रिक के प्रॉपर्टी को प्रमोट करना है तो आप कैसे स्ट्रैटेजी बनाओगे, तो आपको कुछ मैं एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पर हमको प्रॉपर्टी सेल करनी है। सी, इसमें अगर आप देखोगे तो रेंटल प्रॉपर्टी भी है, बट रेंटल हम प्रोवाइड नहीं कर रहे, हम लोग चाहते हैं कि हमारी प्रॉपर्टी सेल करें। सो यहाँ पर आप एग्जाम्पल कंसिडर कर लो और जस्ट I imagine करो गाइस कि मैजिक ब्रिक के लिए आप काम कर रहे हो, उनके प्रॉपर्टी को आपको प्रमोट करना है, या हो सकता है कि आप उनके लिए डिजिटल मार्केटिंग की एजेंसी में वर्क कर रहे हो और आपको उनकी प्रॉपर्टी को प्रमोट करना है। नाउ यहाँ पर आपको बहुत सारे टाइप के प्रॉपर्टी मिलेंगे, ready to move property, owner property, budget property. अब हम कुछ एग्जाम्पल लेंगे और उसके रिलेटेड कैंपेन की सेटिंग्स हम टारगेट करेंगे, एड ग्रुप टारगेट करेंगे, कीवर्ड्स हम उसके अंदर यूटिलाइज करेंगे। तो बेसिक मैं इसका ओवरव्यू ये दे, देना चाहता हूँ कि मुझे कैंपेन सेटअप करना है इंडिया के पुणे सिटी के लिए, ठीक है। अब पुणे सिटी के अंदर भी बहुत सारे एरियाज है, मैं स्पेसिफिकली किसी एरिया के टारगेट नहीं करना चाहता हूँ, पूरे पुणे सिटी के अंदर मेरी ऐड दिखाई दे, ये मेरा इंटेंशन है। वहाँ पर की जो लैंग्वेज बोली जाती है हिंदी, मराठी, इंग्लिश, सो उसको मैं टारगेट करूँगा और ये अलग-अलग टाइप के ऐड ग्रुप भी मैं बनाऊंगा। तो पहले मैं कैंपेन का ओवरव्यू देना चाहता हूँ, तो हम वो समझ के लेते हैं और फिर बाद में हम जाते हैं डायरेक्टली हमारे गूगल ऐड के कैंपेन के अंदर और फिर हम कैंपेन क्रिएट करते हैं। Now see guys, यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल आपके लिए बनाया है। सो, अभी ये हमारे कुछ रूल्स है, या इसको हम कह सकते हैं कि सेटिंग्स हम जिसको टारगेट करेंगे कि मैजिक ब्रिक नाम का एक कैंपेन हम क्रिएट कर रहे हैं और उस कैंपेन के अंदर हम जो कैंपेन के अलग-अलग टाइप थे, हमने जैसे देखा था कि सर्च, वीडियो, डिस्प्ले, तो उसमें से हम सर्च टाइप को सेलेक्ट करेंगे और कैंपेन गोल हमारा ये रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लीड आए, तो हम लीड ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। नेटवर्क टाइप हम सर्च सेलेक्ट करेंगे। डिवाइसेस हम मोबाइल, डेस्कटॉप सही कभी भी कहीं पर भी टारगेट कर सकते हैं, डिपेंड ऑन बजट। अगर मेरे पास बहुत सारा बजट है तो मैं उसके अकॉर्डिंग टारगेट करूँगा टैबलेट, डेस्कटॉप या मोबाइल डिवाइसेस पे। मोस्टली ये डिवाइस वाला जो ऑप्शन रहता है, जब हम कैंपेन रन करते हैं, जब हमको रिजल्ट दिखाई देता है, उसके बाद हम उसको उसके अकॉर्डिंग ऑप्टिमाइज करते हैं।
नाउ लोकेशन बेस कि हम लोकेशन कहाँ पर टारगेट करना चाहते हैं। अब अगर यूज़र पुणे के है और वो पुणे के अंदर ही पुणे प्रॉपर्टी सर्च कर रहे हैं तो उनको अगर मैं ऐड दिखाऊंगा तो वो ज़्यादा रिलेवेंट मैच करेगा। Okay, so that the reason मैं जो यूज़र्स पुणे के अंदर है इस टाइम पे उन्हीं को टारगेट करना चाहता हूँ। लैंग्वेजेस है हिंदी, इंग्लिश, मराठी मैं टारगेट करूँगा। बिडिंग मैन्युअली पे करना है, ऑटोमेटेड पे करना है, बजट कितना रहेगा पर डे का। So these are the major options which we have to select inside the campaign settings. Okay, अब यहाँ पर अगर आप सोचो, यहाँ पर हमारे पास जब हमने कैंपेन क्रिएट किया था और कैंपेन के अंदर हम चाहे तो कितने भी एड ग्रुप बना सकते हैं। यू कैन सी यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन रहता है एड ग्रुप क्रिएट करने का, और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद हम जाते हैं तो यहाँ पर हमको कीवर्ड्स ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। तो कैंपेन के अंदर कैंपेन, एड ग्रुप और एड कॉपी, ये, ये मेजर तीन चीज़ें रहती है। अगर आप ये कहोगे कि मैं पूरे के पूरे कीवर्ड, जितने भी प्रॉपर्टीज है, पूरे कीवर्ड्स या हर जो वैरायटी है इनके पास, वो पूरे प्रॉपर्टी को एट ए टाइम प्रमोट करूँगा तो वो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। और उसके वजह से क्या होता है ना, हमारे जो एड कैंपेन की रिलेवेंसी होती है, कीवर्ड की रिलेवेंसी होती है, वो सही से मैच नहीं होती और फिर आपका कैंपेन सही से परफॉर्म नहीं करेगा। सो टू do that, अगर हमको एड कैंपेन की क्वालिटी बढ़ानी है, हमको रिलेवेंट यूजर ही हम तक के लेकर के आने हैं, तो हमको अपने कैंपेन को एड ग्रुप वाइज कैटेगराइज करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखोगे कोई सर्च कर रहा है रेंटल प्रॉपर्टी, ओके, अंडर 50,000, 25,000 और मे बी 15,000 के अंदर वो प्रॉपर्टी देख रहा है टू बी एच के फ्लैट के लिए। सो, उनका सर्च इंटेंट यही है कि वो प्रॉपर्टी को देखे और नॉर्मली रेंटल प्रॉपर्टी वो चाहते हैं। बट जो परचेस करना चाहते हैं वो 15,000 के अंदर प्रॉपर्टी नहीं देखेंगे। They might be searching for 50 lakh, 60 lakhs, उनका इंटेंशन अलग रहता है। सो, ये कैटेगराइजेशन आपको समझना बहुत ज़रूरी है और उसी के बेसिस पे आप वही कीवर्ड्स वहाँ पर ऐड करोगे। सी, अगर आप रेंटल प्रॉपर्टी के लिए कीवर्ड का जो कॉस्ट पर क्लिक होता है वो कम रहता है। अगर हम सेल प्रॉपर्टी की बात करते हैं तो उसका कीवर्ड का कॉस्ट वगैरह ज़्यादा रहता है। तो इसी के बेसिस पे मैंने क्या किया, यहाँ पर चार एड ग्रुप बनाया है। Ready to move property, budget friendly property, under construction property, ये अलग अलग टाइप के एड ग्रुप्स क्रिएट किए हैं। So you can see ready to move, इसके अंदर हम वैसे ही कीवर्ड्स ऐड करेंगे जो ये प्रॉपर्टी को सर्च करते हैं। फॉर एग्जांपल वहाँ पर कोई सर्च करेगा कि ready to move two B H K flats in Pune, two B H K flats near particular location Baner या खराड़ी, जो भी पॉपुलर लोकेशन है उसका नाम एंटर करते हैं और फिर सेल के लिए या एमिनिटीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरह से कुछ कीवर्ड्स सर्च करते हैं। तो जब कोई यूज़र इस तरह से कीवर्ड सर्च करता है तो हमारा भी ये एड कॉपी जो है वही टाइप का कंटेंट दिखाना ज़रूरी है। अगर वो कुछ और ही इंफॉर्मेशन दिखा रहे हैं तो वो एड की उतनी क्वालिटी नहीं बढ़ेगी और आपके पैसे भी ज़्यादा लगेंगे और आपके जो यूज़र है वो सही क्वालिटी लीड नहीं लेकर के आएंगे। सो सी गाइस, अगर मैं इस तरह सर्च करता हूँ तो अभी मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। इफ यू कैन सी कि रेडी टू मूव के रिलेटेड ही आ रहा है, यहाँ पर रेंटल प्रॉपर्टी का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही है मुझे।
क्योंकि ये कीवर्ड को उन्होंने प्रॉपरली जो सेल रिलेटेड कीवर्ड्स कैंपेन्स है या एड ग्रुप्स है उसी के अंदर ऐड किया है। तो ad group is nothing but categorization of your relevant services, product और मे बी जो यूजर सर्च कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप क्या करते हो, उस कीवर्ड को एक अलग ग्रुप के अंदर ऐड करते हो और उसी के रिलेवेंट एड कॉपी लिखते हो, ताकि जब भी कोई यूजर कोई इंफॉर्मेशन सर्च करता है तो उस इंफॉर्मेशन के रिलेटेड उसको एड कॉपी दिखे और फिर वो एड कॉपी को देख करके आपके लैंडिंग पेज तक के पहुंचे। ये एंड गोल रहता है। ओके, फिर उसके बाद आपने एड लैंडिंग पेज कैसे बनाया है, उसके ऊपर इंक्वायरी फॉर्म वो कैसे ऐड करें, ये बहुत नेक्स्ट चीज़ें होती है। तो अगर आपको ऐड की क्वालिटी बनानी है तो आपका एड ग्रुप के अंदर के जो कीवर्ड है और एड कॉपी है, it should be relevant. Okay, so यहाँ पर मैंने कुछ रेडी टू मूव के रिलेटेड कीवर्ड्स ऐड किए हैं और उसी के रिलेटेड एड कॉपी ऐड किए है। सेम थिंग, अगर कोई बजट फ्रेंडली होम देख रहा है कम बजट के अंदर, या उसने स्पेसिफाई किया है कि मुझे 40 लाख के अंदर ही, 30 लाख के अंदर ही फ्लैट देखने हैं, तो वो कीवर्ड जो है बजट ओरिएंटेड रहेंगे या अफोर्डेबल कीवर्ड्स रहेंगे। सो दैट कीवर्ड्स हमको ऐड करने पड़ेंगे, क्योंकि हो सकता है कि किसी को रेडी टू नीड अलग हो सकती है, किसी को इमीडिएटली मूव करना है, सो उसके हिसाब से वो कीवर्ड सर्च कर रहा है कि मुझे रेडी फ्लैट्स चाहिए। कोई सर्च कर रहा है कि नहीं कि मुझे टाइम है लेकिन मैं चाहता हूँ कि बजट फ्रेंडली है, मेरे पास बजट नहीं है ज़्यादा, तो मैं लो बजट के ही फ्लैट देख रहा हूँ। सो उसके हिसाब से कीवर्ड अलग रहेंगे, एड कॉपी अलग रहेगी। सेम चीज़ अभी यहाँ पर कोई ऐसा बंदा है जिसके पास पैसों की कोई कमी नहीं है और उसको रेडी टू मूव भी नहीं चाहिए, वो एक दो साल तक के वेट कर सकता है, बट उसको लग्जरी प्रॉपर्टी चाहिए। सो लग्जरियस प्रॉपर्टी के रिलेटेड लग्जरियस कीवर्ड्स भी रहेंगे, right. You can see the keywords, इस तरह से कीवर्ड्स है और एड कॉपी हम वही दिखाएंगे ताकि उनको समझ में आएगा कि यार मैंने तो लग्जरी प्रॉपर्टी के लिए सर्च किया था और मुझे लग्जरी एड कॉपी दिखाई दे रही है। सी गाइस, बहुत बहुत छोटी छोटी चीज़ें रहती है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर आपने आ, किसी ने सर्च किया luxury two B H K flats in Pune और वहाँ पर आप अफोर्डेबल फ्लैट्स की एड कॉपी दिखा रहे हो तो वो यूज़र उस एड के ऊपर क्लिक नहीं करेगा। सो, इसके लिए हमको ये रिसर्च करना बहुत ज़रूरी होता है कि हमारा एड ग्रुप क्या है, हमारे एड कॉपी क्या है, हमारा कीवर्ड क्या है, कौन से यूज़र का क्या इंटेंट है, उसके हिसाब से हमको एड कॉपीज वगैरह बनानी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। सेम चीज़ मैंने यहाँ पर अंडर कंस्ट्रक्शन ऐड किया है। अंडर कंस्ट्रक्शन जो कि अभी तक के फ्लैट रेडी नहीं है, बट दो तीन साल के बाद रेडी हो जाएगा, पाँच साल के बाद रेडी हो जाएगा। वहाँ पर आ, मतलब कम पैसे के अंदर प्रॉपर्टी बुक करते हैं और फिर धीरे धीरे ई एम आईज वगैरह पे करते हैं। तो इस तरह का भी एक क्राउड रहता है जो अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी को प्रेफर करता है और फिर जब अप्रिसिएशन आएगा तो जब फ्लैट रेडी हो जाता है तो वो रीसेल करता है।
तो अगर इस तरह से कोई प्रॉपर्टी सेल कर रहा है तो उसके कीवर्ड्स अलग रहेंगे, एड कॉपीज अलग रहेंगे। नाउ आपको ये जो मैंने बनाया ये कैंपेन की हम पूरा स्ट्रक्चर रेडी करके रख दिया। अब ये कैंपेन के स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, हमारे गूगल ऐड के कैंपेन के ऊपर जाएंगे और पूरी सेटिंग्स वगैरह टारगेट करते हैं। So let's move there. अब यहाँ पर मैं आ गया कैंपेन के ऊपर। अब मुझे क्या करना है, कैंपेन क्रिएट करना। तो लास्ट टाइम हमने कैंपेन क्रिएट करने के लिए क्या किए थे, इस पर गए थे और प्लस कैंपेन के ऊपर क्लिक किया था। नाउ मैं न्यू कैंपेन पे क्लिक करता हूँ और इसमें हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लीड जनरेट करना। तो मैंने लीड के ऊपर क्लिक किया और जैसे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर हमको कन्वर्जेंस का ऑप्शन पूछता है कि आप क्या ट्रैक करना चाहते हो, पेज व्यूज ट्रैक करना चाहते हो, लीड फॉर्म सबमिशन ट्रैक करना चाहते हो। ये बहुत डिफरेंट टाइप की सेटिंग्स रहती है। तो मैं ये कन्वर्जन गोल्स या कन्वर्जन सेटअप को सेपरेटली आपको समझाऊंगा। नाउ अभी के लिए मैंने सिर्फ सेलेक्ट किया लीड, मेरा फोकस है कि मैक्सिमम लीड आए और मैंने क्लिक किया कंटिन्यू के ऊपर। जैसे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर मुझे बता रहा है कि सर्च, डिस्प्ले, शॉपिंग, वीडियो किस टाइप का कैंपेन क्रिएट करना है वो मुझे पूछा जा रहा है। तो मैं तो अभी आपको जैसे बताया था कि यहाँ पर मैं सर्च कैंपेन प्रेफर करना चाहता हूँ, तो इसलिए मैं इस पर सर्च कैंपेन सेलेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा इंटेंशन ये है कि जब भी कोई यूजर गूगल के ऊपर सर्च करेगा प्रॉपर्टी के रिलेटेड, तब मेरी एड कॉपी टॉप में पॉपअप हो जाए। जिस तरह से यहाँ पर हमने सर्च किया था और सर्च करने के बाद यहाँ पर प्रॉपर्टी पॉपअप हो रही है, सिमिलरली मैं यहाँ पर भी वही चीज़ अप्लाई करना चाहता हूँ। नाउ यहाँ पर मेरा गोल क्या है कि वेबसाइट के ऊपर विजिट लेकर के आना, फ़ोन कॉल्स लेकर के आना, या फिर मेरा कोई स्टोर लोकेशन है ऑफलाइन वहाँ पर मैं विजिट कराना चाहता हूँ, या फिर मेरे पास कोई इंक्वायरी फॉर्म है उसको मैं सबमिट कराना चाहता हूँ। बेसिकली मैं इसमें से फर्स्ट ऑप्शन को प्रेफर करना चाहता हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पर वेबसाइट का पेज क्रिएट किया है, वहाँ पर ही मैं यूज़र को लैंड कराना चाहता हूँ। सो गाइज मेरा जो पहला पेज है इसको मैं कॉपी करता हूँ इस यूआरएल को, और यहाँ से कॉपी करके मैं इसमें एंटर कर देता हूँ। सो, मेरा इंटेंशन ये है कि यूज़र जब मेरे ऐड कॉपी देखे, ओके, इस तरह से सर्च करने के बाद जब मेरी ऐड कॉपी देखे तो क्लिक करके यहाँ पर पहुंचे, और फिर मैं इसके ऊपर कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। Now guys यहाँ पर हमको आता है कैंपेन का नाम देना। तो अब मैं कैंपेन का नाम यहाँ से दे देता हूँ क्योंकि मैंने ये कैंपेन का नाम डिफाइन किया है। तो मैं जो कैंपेन के नेम की स्ट्रेटजी यूज़ करता हूँ हमेशा कैंपेन और उसके बाद जो भी कैंपेन है वो डिफाइन करता हूँ। हो सकता है कि मैं कैंपेन अगर मैजिक ब्रिक के दो कैंपेन क्रिएट कर रहा हूँ कि एक सेल के लिए एक रेंट के लिए, तो मैं हो सकता हूँ कि यहाँ पर मेंशन करूँ कि magic brick buy property, magic brick rent property, magic brick sale property, अलग अलग टाइप के हम कैंपेन के नेम दे सकते हैं। बट अभी के लिए हम एक ही कैंपेन बना रहे हैं, इसलिए मैं कैंपेन का नाम यहाँ पर दे रहा हूँ। Okay, so let's do that. यहाँ पर हम जाते हैं कैंपेन और मैजिक ब्रिक्स, इस तरह से मैंने कैंपेन का नेम दे दिया। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ कंटिन्यू। पुराने कैंपेन्स को रीस्टार्ट करना है तो हम स्टार्ट कर सकते हैं, but I am just going with fresh new campaign.
यहाँ पर बीडिंग पूछा जाता है कि बीडिंग आप किस चीज़ पे बीट करना चाहते हो, तो मैं अभी फोकस करना चाहता हूँ मैक्सिमम कन्वर्जन्स पे। आप चा-, आप क्लिक्स के ऊपर भी फोकस कर सकते हो, आप इंप्रेशन शेयर के ऊपर भी फोकस कर सकते हो। बिडिंग स्ट्रैटेजी को हम सेपरेटली समझेंगे, बट अभी हम यहाँ पर कह रहे हैं, अ, इन शॉर्ट कि आप गूगल भैया आप क्या कीजिए, हमारे को ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्जन्स लेकर के आइए हमारे बजट के अंदर। So I am just keeping that, और उसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर task target cost per acquisition भी रहता है कि लाइक एक कन्वर्जन के लिए आप मैक्सिमम कितना पैसा पे करना चाहते हो, वो ऑप्शनल रहता है। बट एक्चुअली ये कब रिफ्लेक्ट होता है, जब हम बहुत सारे कैंपेन रन करते हैं, कैंपेन के पास बहुत सारा डेटा आ जाता है और फिर उसके बेसिस पे हम कॉस्ट पर एक्विजिशन का जो टारगेट है वो सेट कर सकते हैं। इनिशियली हमको इसको सेट करने की ज़रूरत नहीं रहती है। नाउ मैंने इसके क्लिक, क्लिक किया, नेक्स्ट पे मैं मूव कर रहा हूँ और यहाँ पर जैसे मैं जाता हूँ इसमें मुझे ऑप्शंस मिल रहे हैं कि सर्च या फिर गूगल डिस्प्ले नेटवर्क। तो मैं इसमें से सर्च नेटवर्क को ही प्रेफर कर रहा हूँ, डिस्प्ले नेटवर्क को प्रेफर नहीं कर रहा हूँ। डिस्प्ले नेटवर्क यानी कि गूगल के बहुत सारे डिस्प्ले वेबसाइट्स रहती है, वहाँ पर हमारी ऐड दिखाई देगी। बट मेरा जब सर्च टर्म है और मैं टेक्स्ट बेस्ड ऐड रन करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने सर्च नेटवर्क को प्रेफर किया। नाउ मूविंग डाउन गाइस, यहाँ पर हमको ऑप्शन मिल रहे हैं लोकेशन बेस्ड टारगेटिंग के। अब ऐड कहाँ पर रन करना है, ऑल कंट्रीज टेरिटरीज नहीं। अगर मैं यहाँ पर रन करूँगा तो मेरा, अ, कुछ ही मिनटों के अंदर पूरा के पूरा बजट एग्जॉस्ट हो जाएगा। सो, मैं इंडिया के अंदर ऐड रन करूंगा नहीं, इंडिया के अंदर भी नहीं रन, रन करना चाहता हूँ क्योंकि मेरा बहुत बजट कम है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 5000 पर डे का ही मैंने बजट रखा है। सो, मैं चाहता हूँ कि इस पुणे सिटी के अंदर ही मेरी ऐड रन हो, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं, हम उसको डिटेल में किसी और वीडियो में समझेंगे, बट अभी के लिए मैं बस यही दिखाना चाहता हूँ कि मेरी ऐड जो है सिर्फ और सिर्फ पुणे सिटी के अंदर ही दिखाई दे और मैंने ये टारगेट किया तो जो यूजर पुणे के अंदर सर्च कर रहा है उन्हीं को मेरी ऐड दिखाई देगी। ओके, नाउ नेक्स्ट मूविंग, यहाँ पर मुझे टारगेटिंग लैंग्वेज बेस। अभी देखो गाइस, यहाँ पर अगर आप लैंग्वेज सर्च करोगे तो जो यूजर इंग्लिश में सर्च कर रहे हैं या बात कर रहे हैं उनको मेरी ऐड दिखाई देगी। बट अगर मैं पुणे की जियोग्राफी अंडरस्टैंड करूँ और वहाँ पर की लैंग्वेज जो बात की जाती है उसको अंडरस्टैंड करूँ तो वहाँ पर पुणे के अंदर हिंदी और मराठी बहुत बोली जाती है। सो, उस हिसाब से मैं यहाँ पर तीन लैंग्वेज यूज़र को टारगेट करना चाहता हूँ। ओके, सो तीनों को मैंने टारगेट किया यहाँ पर। अब ये जब हिंदी और इंग्लिश या मराठी स्पीकर जब गूगल के ऊपर सर्च करेंगे कोई प्रॉपर्टी रिलेटेड एड्स, तो वहाँ पर मेरी एड रिफ्लेक्ट हो जाएगी। Now audience based segment option मिलता है गाइस, ये एक्चुअली हम डिस्प्ले ऐड के लिए प्रेफर करते हैं, मैं उसको सेपरेटली आपको समझाऊंगा। कीवर्ड मैच टाइप बता रहा है, ब्रॉड कीवर्ड मैच टाइप। अभी क्या होता है ना, आपकी जो property two B H K flats है उसके रिलेवेंट बहुत सारे क्वेरीज गूगल के ऊपर सर्च की जाती है, उसको भी ऐड गूगल दिखा देगा कि आपकी ऐड उस, उस कीवर्ड्स के लिए भी दिखाना स्टार्ट करेगा। बट हम नहीं चाहते कि हमारी ऐड नहीं कीवर्ड्स के लिए दिखे। Basically guys broad, phrase, exact ये कीवर्ड के मैच टाइप रहते हैं, इसको हम सेपरेट वीडियो में समझ के लेते हैं। अभी के लिए मैं इसको टच नहीं करना चाहता हूँ। अब इसके ऊपर जस्ट ऑफ के ऊपर क्लिक कर लो। मोर सेटिंग पे जाएंगे तो मोर ऑप्शंस मिलेंगे। ओके, हम यहाँ पर अभी डीप में नहीं जा रहे, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ नेक्स्ट के ऊपर कब कैंपेन स्टार्ट होगा, कब कैंपेन एंड होगा, ये भी ऑप्शंस रहते हैं इसके। अगर आप देखोगे कि मुझे सिर्फ एड मंडे टू फ्राइडे ही रन करनी है, टाइमिंग क्या सेलेक्ट करना है, ये बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास मिलते हैं। फॉर एग्जांपल जब यूजर्स मॉर्निंग में मैं 10 बजे से लेकर के रात में 8 बजे तक के मेरे कैंपेन को रन करना चाहता हूँ तो मैं वो टाइम सेलेक्ट कर सकता हूँ। सी गाइस, अगर ऑफिस ही बंद हो रहा है मेरा इवनिंग में 5 पी एम के बाद, तो मैं ऐड रन नहीं करना चाहूँगा उसके बाद। सो, इसलिए हम यहाँ से ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं सेवनटीन यानी कि 18 यानी कि 6 बजे तक के मैं कैंपेन रन करना चाहता हूँ। सो, इस तरह के आपको सेटअप्स करने पड़ेंगे। और इसके बाद यहाँ पर हमको पूछा जा रहा है कि चलो आपकी ऐड हम खुद क्रिएट करके दे देते, आप बस लैंडिंग पेज बताइए और आपके जो सर्विस है वो बताइए। अभी एआई का ज़माना है तो हम आपकी ऐड कॉपी भी खुद क्रिएट करके देते, बट हम नहीं करना चाहते अभी, उसको हम बाद में कभी किसी वीडियो में देखेंगे। अभी के लिए हम स्किप करके यहाँ पर पहुँच गए। तो गाइज यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बहुत सारे कीवर्ड्स आ गए। तो हम इतने सारे कीवर्ड्स ऐड नहीं करेंगे, हम लोग ऐड करेंगे ऐड ये वाले कीवर्ड जो हमने सेलेक्ट किया है रेडी टू मूव के लिए, और उसके रिलेटेड ही हम ये कीवर्ड्स और ऐड कॉपी यहाँ पर ऐड करें। सो मैं जाता हूँ यहाँ पर, okay, and control C and let's come here, control V, okay, और इसमें जाने के बाद हमको लैंडिंग पेज का यूआरएल दिख रहा है। ओके, अब मैं जाता हूँ इसमें, आप देख सकते हैं कि इसमें आपको प्रीव्यू भी दिखाई देगा, डेस्कटॉप का प्रीव्यू, मोबाइल का प्रीव्यू यहाँ पर हम देख सकते हैं। So this is for desktop. Okay, यहाँ पर मैंने कीवर्ड्स ऐड किया, कीवर्ड्स ऐड करने के बाद यहाँ पर आप सजेशंस भी ले सकते हो, गूगल खुद आपको सजेस्ट करता है डिफरेंट टाइप के कीवर्ड्स। मैंने कीवर्ड्स ऐड किया और यहाँ पर पहुँचने के बाद मुझे प्रीव्यू दिखाई दे रहा है। ये यूआरएल बाय डिफॉल्ट पिक किया, जहाँ पर हमने शुरुआत में ये यूआरएल ऐड की थी वही यूआरएल इसने पिक किया। तो अब मैं चाहता हूँ रेडी टू मूव। सो के आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा जो ऐड ग्रुप है रेडी टू मूव का ही है, तो मैं रेडी टू मूव प्रॉपर्टी जो सर्च करते हैं उनको ऐड दिखाना चाहता हूँ और वही फिल्टर मैंने यह सेलेक्ट किया। तो ये यूआरएल को मैं कॉपी करूँगा और इधर मैं पेस्ट करना चाहता हूँ, तो ये मैंने पेस्ट कर दिया। नाउ गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये डिस्प्ले पाथ होता है कि हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं कि for example ready to move. So user को इमीडिएटली समझ में आएगा कि अच्छा ये रेडी टू मूव का लैंडिंग पेज है जहाँ पर मैं पहुँचने वाला हूँ। ये देखो यहाँ पर रेडी टू मूव इस तरह से आपको दिखाई देगा। नाउ इसके नीचे हेडलाइंस के ऑप्शन मिल रहे हैं, बहुत सारे हेडलाइंस है, 15 हेडलाइंस हम ऐड कर सकते हैं, बट जो रिलेवेंट आपको लगता है उस कीवर्ड के हिसाब से। देखो ये गाइस यहाँ पर जो कीवर्ड्स हमने ऐड किए है इसी कीवर्ड के रिलेवेंट हमारी ऐड कॉपी रहना चाहिए। तो फिर यहाँ पर हम कीवर्ड्स तो ऐड किए हैं और हेडलाइंस हम ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर कुछ हेडलाइंस बनाई हैं, तो उस हेडलाइंस को हम यहाँ से कॉपी पेस्ट करते हैं। तो हेडलाइंस तो आपको बाद में बनाना का और भी हम सीखेंगे, इसके ऊपर अलग-अलग टाइप के वीडियोस लेकर के आएंगे कि कैसे हमने हेडलाइंस लिखना चाहिए, कैसे हमने ऐड कॉपी का डिस्क्रिप्शन लिखना चाहिए। तो अभी के लिए मैंने जो हेडलाइंस बनाई है उसको मैं इधर जा कर के कंट्रोल वी पेस्ट कर देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे कि ऐड कैसी दिख रही है। So this is going okay. यहाँ पर गूगल ने खुद हमको यहाँ पर कुछ हेडलाइंस बना के भी दी है, आप उसको यूज़ कर सकते हो। कॉल फॉर मोर डिटेल्स मैं नहीं सेलेक्ट करना चाहता हूँ क्योंकि मैं कॉल नहीं कराना चाहता हूँ, मेरे लैंडिंग पेज के ऊपर यूज़र को पहुँचाना चाहता हूँ। सो दिस गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड कैसे आपकी दिखाई दे रही है। ओके, और इसके बाद फिर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो यहाँ पर आप देखोगे तो डिस्क्रिप्शन भी ऑलरेडी हमारे बने हुए हैं, तो एक दो डिस्क्रिप्शन मैं इसमें से कॉपी कर देता हूँ जो हमने क्रिएट किए थे। ओके, यहाँ पर दो डिस्क्रिप्शन मैंडेटरी होती है, कंपलसरी होती है ऐड करना, मैं इसमें ऐड किया। और एक ये कॉल वाला ऑप्शन मैं निकाल देता हूँ यहाँ से क्योंकि I don't want to make a call, I want people to visit on my website. तो ये मैंने ऐड किया। फिर सेकेंड जो डिस्क्रिप्शन है उसको मैं ऐड कर देता हूँ। गाइस यहाँ पर अगर आप और चीज़ देखोगे तो इसमें कैरेक्टर लिमिट रहती है, 90 कैरेक्टर की लिमिट है इसमें डिस्क्रिप्शन के लिए। हेडलाइन के लिए अगर आप देखो तो 30 कैरेक्टर की लिमिट रहती है। तो इसी के बीच में हमको हेडलाइन डिस्क्रिप्शन लिखना पड़ेगा और आपकी एड कॉपी इस तरह से विजिबल हो रही है। आप देख सकते हो अगर आपको अलग-अलग ऑप्शंस चेक करने की, अगर ये हेडलाइन नहीं दूसरी हेडलाइन रहती है तो हमारे ऐड कैसे दिखाई देगी, तो ये इस तरह से आपको दिखाई देता है। नाउ यहाँ पर और भी ऑप्शंस है, एक्सटेंशंस रहते हैं, एक्सटेंशन के जरिए से हम और भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हमारे एड कॉपी के अंदर ऐड कर सकते हैं, जिसकी वजह से हम ऐड के अंदर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे और यूजर को हम अपने एड कॉपी क्लिक के ऊपर क्लिक करवाएंगे। ओके, तो अभी के लिए मैं वो चीज़ें नहीं करना चाहता हूँ, एक्सटेंशंस हम सेपरेटली अंडरस्टैंड करेंगे। नाउ ये हो गई हमारी फर्स्ट एड ग्रुप की एड कॉपी और इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ डन, एंड यहाँ से हम इसको चाहते हैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। ओके, तो यहाँ पर मुझे बताया जा रहा है बजट, कितना बजट ऐड करना है। तो एज पर हमने जो डिफाइन किया था स्ट्रैटेजी, इसके हिसाब से 5000 पर डे हमको बजट ऐड करना है। तो मैंने इसके ऊपर क्लिक किया। ओके, और इसमें मैं ऐड कर देता हूँ कस्टम बजट और इसमें हम ऐड करेंगे 5000 per day budget. Okay, now will go to next. यहाँ पर आप देख सकते हो और ये मेरा कैंपेन रेडी टू पब्लिश। बाकी अगर आपको कुछ एरर आता है तो एरर को आपको जाकर के चेक करना पड़ेगा कि यहाँ पर अगर मेरे कैंपेन है इसके अंदर कुछ मुझे एरर आ रहा है तो यस, तो ये क्या एरर है कि ये बता रहे हैं कि इस तरह से आप, अ, जो है स्पेशल कैरेक्टर्स यूज़ नहीं कर सकते। जैसे कि यहाँ पर मुझे, अ, कॉमाज वगैरह, ये डबल इन्वर्टेड कॉमा मैंने कीवर्ड्स के अंदर ऐड किए हैं, तो ये बता रहा है कि ये कॉमाज आप ऐड नहीं कर सकते। Let's remove that. Okay, जो भी एरर आता है आपको एरर को देखना पड़ेगा और उसके बाद आप एरर को इस तरह से गायब कर सकते हो। So I am going here, double inverted comma, special character allow नहीं है कीवर्ड के अंदर, तो हम उसको रिमूव करते हैं। नाउ फिर से अब जा करके देखते हैं और अभी ट्राई करते हैं हम लोग यहाँ पर क्लिक करके, चलो डन पे क्लिक करते हैं और फिर हम जाते हैं नेक्स्ट पे। सो लेट्स सी कि हमको क्या दिखाई दे रहा है। और फिर से मुझे एरर आ रहा है, क्यों?
क्यों एरर आ रहा है अभी यहाँ पर? हो सकता है ऐड कॉपी का एरर रहेगा या तो फिर हमको कीवर्ड्स का। तो एंटर कीवर्ड तो हमने प्रॉपर्ली ऐड किए हैं और इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई और चीज़ ऐड करने की ज़रूरत है। लेट्स सी द नेक्स्ट और let's go to next and publishing. So फिर से एरर चेक किए जा रहे हैं कि एरर है या नहीं, और गूगल क्रॉस चेक करता है कि इस कोई स्पेशल कैरेक्टर वगैरह तो नहीं। Now guys you can see the मेरा campaign is ready to publish, क्योंकि मेरे कैंपेन के अंदर कोई भी एरर नहीं है। ओके, अब यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और पब्लिश कैंपेन पे क्लिक कर दे रहा हूँ। बट अभी हमने जो बाकी की स्ट्रेटेजी बनाई है, बाकी के जो ऐड ग्रुप बनाए हैं, वो हमने अभी तक के ऐड नहीं किया। तो जो हमने कैंपेन की सेटिंग्स की है वो तो हमने इंप्लीमेंट की, एक ऐड ग्रुप बन गया रेडी टू मूव वाला, ओके, और उसके अंदर हमने कीवर्ड्स ऐड किया, ऐड कॉपी ऐड किया। बट बाकी के ऐड ग्रुप्स का क्या, बाकी के जो हमने ऐड ग्रुप्स बनाए हैं वो कैसे ऐड करें? सो उसके लिए आपको यहाँ पर आना होगा। सी गाइस, मैं इसको ये ट्रैक वगैरह करने के लिए बता रहे हैं, हम ट्रैकिंग वगैरह बाद में सेटअप करेंगे। नाउ यू कैन सी ये मेरा कैंपेन यहाँ पर आपको दिखाई देगा। लेट्स कम हियर, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया और सर्च कैंपेन के अंदर मैजिक ब्रिक कैंपेन जो हमने सेटअप किया है, फिफ्टी थाउजेंड बजट हो गया है गलती से, तो इसको हम जाकर के एडिट कर देंगे और इसको हम कर देते हैं फाइव थाउजेंड। नाउ ये एड ग्रुप इसके अंदर कितने हैं हमको चेक करना है, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करता हूँ यहाँ पर हमको एड ग्रुप वन दिखाई दे रहा है। तो गाइस हमारा जो एड ग्रुप वन था उसका नाम मैं देता हूँ ताकि हमको इजीली समझ में आ जाएगा। सो लेट कम हियर, इसको हम जाते हैं, कॉपी करते हैं और इसके ऊपर जाकर के हम पेस्ट कर देते हैं। Okay, so this is ready to move वाला एड ग्रुप। ओके, अब इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको दिखाई देगा इसके रेडी टू मूव के जो कीवर्ड्स है वही कीवर्ड्स आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं। Okay, you can see the all keywords here और उसी के रिलेटेड एड कॉपी आपको यहाँ पर दिखाई देगी जो हमने एड कॉपी बनाई है। अगर आपको उसको एडिट करना है तो यहाँ पर पेंसिल आइकन मिलता है, उसके ऊपर क्लिक कीजिए, उसको एडिट कर सकते हैं। और अगर आपको उस कीवर्ड को एडिट करना है जो हमने कीवर्ड्स ऐड किए हैं तो आप यहाँ से उस कीवर्ड को मॉडिफाई कर सकते हैं। नाउ अभी तक के हमारा जो है एक ही एड ग्रुप बना है। अगर मुझे दूसरे एड ग्रुप बनाने हैं तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। सी गाइस, हम कहाँ पर है ये हमको चेक करना जरूरी है। हम लोग है सर्च कैंपेन्स के अंदर, जिसमें हमने सेलेक्ट किया है कैंपेन मैजिक ब्रिक और उसके अंदर हमने एक एड ग्रुप सेलेक्ट किया है रेडी टू मूव और उसके अंदर हम जाएंगे उस कैंपेन के अंदर और यहाँ पर हमारा एड्स दिखाई दे रहा है। अब मैं चाहता हूँ नया एड ग्रुप क्रिएट करें, तो फिर, फिर से मैं कैंपेन लेवल पे जाऊंगा और फिर यहाँ से हम एड ग्रुप पे जाएंगे और इधर से मुझे न्यू कैंपेन पे क्लिक करना पड़ेगा। न्यू कैंपेन पे क्लिक करने के बाद हमको ऑप्शन मिलेगा कीवर्ड्स ऐड करने के लिए और एड ग्रुप का नाम देने के लिए। तो हम लोग इस बार इस पर्टिकुलर एड ग्रुप का नाम दे देंगे। तो हम चले गए यहाँ पर और इसके ऊपर क्लिक करके हम जाते हैं यहाँ पर और इस एड ग्रुप का नाम मैंने ऐड किया। नाउ कीवर्ड्स हमको ऐड करने होंगे, जो हमने कीवर्ड्स ऑलरेडी ऑर्गेनाइज किए हैं वो कीवर्ड्स को मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। Okay, so let me come here और अगर हम देखते हैं तो ये हमको डबल इन्वर्टेड कॉमा को रिमूव करना पड़ेगा, तभी जाकर के ये हमारा एड ग्रुप सेव हो जाएगा। So let's go that.
ठीक है, तो ये मैंने ऐड किया। अब कीवर्ड्स ऐड करने के बाद हमको नेक्स्ट जो है ऐड कॉपी लिखनी होगी, जो ऐड कॉपी रहेगी इसी कीवर्ड से रिलेवेंट। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमारे पास ये ऑप्शन आ गया, बट हमारा ऐड ग्रुप कौन सा है तो हम उसी के हिसाब से इसको भी ऐड करेंगे। तो सेकंड जो ऐड ग्रुप था, ओ I made mistake guys, यहाँ पर मैंने गलती से जो कीवर्ड्स ऐड करने थे वो रेडी टू मूव के ही ऐड किए हैं। तो अब मुझे ये गलती को सुधारना है तो मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, लीव पे क्लिक किया और ये ऐड ग्रुप मुझे रेडी टू मूव का दिखाई दे रहा है। सॉरी, बजट होम जो हमारा ऐड ग्रुप है उसके अंदर हमारे गलत कीवर्ड्स हमने ऐड किए। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और इस कीवर्ड्स को हम रिमूव कर सकते हैं। सो, ये बहुत ईजीली हमको ऑपरेट करने का ऑप्शन मिलेगा। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, मेरे पास ऑप्शन नहीं है तो मैं एडिट एंड रिमूव कीवर्ड्स, देखिए मैंने पूरे कीवर्ड्स रिमूव किया। रेडी टू, सॉरी ये कौन सा एड ग्रुप है हमारा, budget homes. Now let's come here, budget homes के कीवर्ड्स किधर है हमारे पास, ये है, तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं। Okay, let's come and copy this keywords. मैंने कॉपी किया, यहाँ पर चले गया, फिर से प्लस पे क्लिक कर देता हूँ और इधर मैंने इसको पेस्ट कर दिया। So guys I know video lengthy हो रहा है बट बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसलिए ये थोड़ा टाइम लग रहा है। एंड तक के ज़रूर बने रहिए, हमको बहुत सारी चीज़ें मिल रही है। ओके, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, सेव, ये मेरे हो गए कीवर्ड्स। ओके, एरर क्यों आया है इसको हमको क्रॉस चेक करना पड़ेगा। तो ये हम यहाँ से देख सकते हैं कि ये स्पेशल कैरेक्टर हमने ऐड किया है, इसलिए हमको ये ऐसे एरर आ गया था क्योंकि सिंबल हमने उसमें ऐड किया था। अब ये मैंने क्लिक किया, अब ये मेरे ऐड ग्रुप के अंदर कीवर्ड्स चले गए। अब हमको एड्स को देखना होगा क्योंकि ऐड तो बनी ही नहीं है, क्योंकि ऐड हमको बनानी बाकी है। सो नाउ इस पर क्लिक किया, यहाँ पर क्लिक करते हैं हम लोग ऐड कॉपी के ऊपर और हमको यूआरएल ऐड करनी पड़ेगी। सो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो बजट फ्रेंडली वाला ऐड ग्रुप था उसके ऊपर जाते हैं, बजट होम्स के ऊपर। तो इसका यूआरएल सेपरेट है। अब ये यूआरएल कॉपी करूँगा मैं, इसको कॉपी करके हम यहाँ पर जाएंगे और इसमें ऐड कर देते हैं एज अ फाइनल यूआरएल। ये मैं इसलिए मेंशन कर रहा हूँ कि जब भी कोई बजट रिलेटेड प्रॉपर्टी सर्च करेगा उसको सेम ऐड कॉपी दिखेगी सिमिलर टाइप की, और वहाँ पर उसको जो लैंडिंग पेज जब वो क्लिक करके पहुँचेगा तो वो सही लैंडिंग पेज पे पहुँचे। तो इसमें मैं जो है इस तरह से हेडलाइंस को कॉपी कर रहा हूँ जो हमने बनाए हैं already. Okay, as you can see यहाँ पर one and two B H K flats मैंने गलती से लिखा है, तो इसको हम रिमूव कर रहे हैं क्योंकि हम सिर्फ टू बी एच के फ्लैट की ही प्रॉपर्टी सेल कर रहे हैं। सी गाइस, अगर वन बी एच के के लिए सेल करना है तो आप वन बी एच के के लिए सेपरेट बनाओगे, टू बी एच के के लिए सेल करना है तो टू बी एच के के लिए सेपरेट यहाँ पर आप हेडलाइंस के अंदर रिलेवेंट कीवर्ड ऐड कर सकते हो। बहुत सारे हेडलाइंस का ऑप्शन है, पंद्रह हेडलाइंस मैं ऐड कर सकता हूँ। अभी के लिए मैं कम हेडलाइंस ऐड कर रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन की ज़रूरत है, डिस्क्रिप्शन मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ जो हमने ऑलरेडी क्रिएट किया है, विल ऐड दैट. इसीलिए गाइज जब भी आप कोई भी कैंपेन सेटअप करोगे, कैंपेन सेटअप करने से पहले ये पूरा जो फ्लो है कैंपेन के अंदर क्या हेडलाइन रहेगी, क्या ऐड कॉपी रहेगी, क्या कीवर्ड्स रहेगी, क्या सेटिंग्स रहेगी, इसको आप कहीं ना कहीं इसको सेटअप कर लो, तभी जा करके आप नेक्स्ट कैंपेन को इजीली सेटअप कर सकते हो। ठीक है गाइज, तो ये हमने बनाया है और हमारी ऐड कॉपी की प्रीव्यू दिखाई दे रहा है। Let me show this how it is appearing. Yes, you can see like this, ये हमारा ऑप्शन दिखाई दे रहा है।
मोबाइल पे देख लो, डेस्कटॉप पे देख लो, ये हमारे एड कॉपी रेडी हो गई। ये पुअर इसलिए दिखाई दे रहा है कि हमको बाकी के हेडलाइंस भी हमने ऐड नहीं किए, हमको unique headlines, ad copy, descriptions बनाने पड़ते हैं, एक्सटेंशंस हमको यूटिलाइज करने पड़ते हैं, तब जाकर के हमारी एड कॉपी की स्ट्रेंथ जो है स्ट्रॉन्ग बनती है। और यहाँ पर अभी इसलिए पुअर दिखा रहा है क्योंकि हमने उसने सभी चीज़ें ऐड नहीं किए हैं। ओके, नाउ इसमें एरर आ रहा है, let me सी कि एरर कहीं पर है क्या, और अगर एरर नहीं है, फाइनल यूआरएल हमने यहाँ पर मिस किए हैं इसलिए मुझे एरर आ रहा है, बट ये तो हमारे लिए ज़रूरी नहीं है क्योंकि वो ए आई बेस्ड एड कॉपी की बात कर रहे थे। तो लेट्स ट्राई अगेन। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा दूसरा एड ग्रुप बन गया है। नाउ सी गाइस, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये मेरा कैंपेन है। ओके, कैंपेन MagicBricks, इसके अंदर दो एड ग्रुप बन गए, budget homes, ready to move homes, और उसके रिलेवेंट अगर आप एड कॉपी भी देखोगे, कीवर्ड भी देखोगे तो हमने वो ऐड कर दिए। सो दिस इज वे हमने दो एड ग्रुप यहाँ पर सेट किए। अब जो है नेक्स्ट एड ग्रुप भी मैं फास्ट बना करके आपको दिखाता हूँ। ओके, तो हम लोग इस पे चले गए हैं, campaigns, ad groups, ad groups के ऊपर चले गया मैं, यहाँ पर चले गया। फिर इसके बाद मुझे जाना होगा नया एड ग्रुप के लिए, मैं क्लिक करता हूँ एड ग्रुप एंड इसमें पहुँच गया एड ग्रुप्स। ओके, इसमें जाने के बाद हमको ऑप्शन मिलेगा एड ग्रुप थ्री। सो इसमें जाकर के हम क्लिक करते हैं फटाफट और ये एड ग्रुप थ्री इस पर चले गया। यहाँ पर मैं एड ग्रुप थ्री के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पर मुझे ऐड करने कीवर्ड्स, तो कीवर्ड्स के लिए हम पहुँच गए इधर और ये कीवर्ड्स मेरे पास आ गए हैं ऑलरेडी। तो मैं इन कीवर्ड्स को कॉपी कर रहा हूँ। ओके, कंट्रोल सी यहाँ पर मैंने किया, इसके बाद पेस्ट, और इसको हम जा कर के सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। अगर एरर आता है तो हमको ये डबल इन्वर्टेड कॉमा निकालना पड़ेगा। एक्चुअली मैंने इसलिए ऐड किया था क्योंकि ये जो है हमारे फ्रेज मैच कीवर्ड के ऑप्शंस रहते हैं। अभी फ्रेज मैच क्या है इसको हम किसी और वीडियो के अंदर समझ के लेंगे, ठीक है। सो ये I am adding this, okay, luxury property, okay, now let's move that, save and continue. Okay, तो अब ये हो गया हमारा कीवर्ड्स। हम अभी लग्जरी के लिए सेपरेट जो हमारा आ, इसमें कुछ ऑप्शन तो दिख नहीं रहा मुझे लग्जरी के लिए, मैं इस तरह से ज़्यादा जो बजट वाला लैंडिंग पेज है उसको सेलेक्ट कर देता हूँ। उसको कॉपी किया और कॉपी करने के बाद मैं इधर पहुँच गया हूँ। यहाँ पर हमको यूआरएल चेंज करनी पड़ेगी क्योंकि जब यूज़र लैंड करेगा उसको लग्जरी प्रॉपर्टी के रिलेटेड ही इंफॉर्मेशन दिखना चाहिए। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हमको डिस्क्रिप्शन की भी चेंज करने की ज़रूरत है क्योंकि ये जो डिस्क्रिप्शन है हमारा बजट फ्रेंडली के लिए था, अब हमको यहाँ पर लग्जरी प्रॉपर्टी के रिलेटेड डिस्क्रिप्शन ऐड करना है, तो I am adding that. Okay, और इसके बाद हम इसको ऐसे ऐड कर सकते हैं। Okay, let me add that. Okay, now guys बहुत सारी चीज़ें हैं नीचे के इंफॉर्मेशन भी हमको ऐड करनी होगी। ओके, ये ऐड किया मैंने और इस तरह से मेरा ये भी पर्टिकुलर हेडलाइन और मेरा कैंपेन सेट हो गया। नाउ इसमें ये जो बजट वाला हेडलाइन है वो गलत था तो इसको मैं रिमूव कर रहा हूँ एंड इसमें यहाँ पर मैं लग्जरी फ्लैट्स इन पुणे इस तरह से जो हेडलाइन है उसको यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। Okay, I am just adding that. Okay, और ये इसमें कुछ गलत हो गया है, I guess headline हमारे पुराने रह गया है तो हम ये हेडलाइन को मॉडिफाई कर देते हैं। इसमें चले गया मैं और फिर से चले गए यहाँ पर सेकंड हेडलाइन को हम एडिट कर देते हैं। Third headline is remaining. Prime location can be work because इसके लिए कोई हमने बजट uh, का इंफॉर्मेशन ऐड नहीं किया, सो इट विल वर्क। और ये मैंने बना दिया और इसके बाद save and continue. Now one last ad group is remaining, तो उसको भी हम क्रिएट कर देते हैं। एड ग्रुप पे क्लिक किया, यहाँ पर पहुँच जाते हैं और ये है हमारा अंडर कंस्ट्रक्शन का ad group. So under construction जो प्रॉपर्टी सर्च करे उनको हमारा एड कॉपी और कीवर्ड्स क्या दिखे, किस कीवर्ड सर्च करने पे क्या एड कॉपी दिखेगी वो हमको ऐड करना है। So I am just copying this all. Okay, इसके बाद मैं इधर पहुंचूंगा, यहाँ पर पेस्ट करूँगा और जैसे हमको पता है कि यहाँ पर स्पेशल कैरेक्टर अलाउड नहीं है, so I am removing that special character from here. Okay, ये रिमूव कर देते हैं, ये स्पेशल कैरेक्टर चले गया। ओके, नाउ इसके बाद हम क्लिक करते हैं सेवन कंटिन्यू। सेवन कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद हमको ऐड कॉपी फिर से देखो लो बजट वाला ये लैंडिंग पेज है, तो अब हमको अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी का किधर है इसमें, तो अगर इधर अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी ऑप्शन है नहीं तो हमको अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी का एक पेज बनाना होता है। सो अभी के लिए मैं ये पेज को ले लेता हूँ। Okay, new project, see new project जो मोस्टली अंडर कंस्ट्रक्शन वाला ही ऑप्शन रहता है। So I am just copying that. Okay, इसको कॉपी कर देते हैं और इसमें हम यहाँ से पेस्ट कर देते हैं। तो ये बन गया मेरा लैंडिंग पेज का यूआरएल। और अब हम यहाँ पर से जाएंगे, हेडलाइंस कॉपी करेंगे। सी गाइस, अगर आप हेडलाइंस देखोगे तो जो कीवर्ड्स हमने यूज़ किए हैं उसी के रिलेवेंट हमने हेडलाइंस भी बनाई है। Okay, now let's copy second headlines. Actually अगर मैं ऐड कैंपेन अच्छे रन करना चाहता हूँ तो मुझे 15 के 15 हेडलाइंस ऐड करना चाहिए, क्योंकि उसमें से ही गूगल क्या करता है, बेस्ट परफॉर्मिंग हेडलाइंस को आगे लेकर के जाता है, क्योंकि जो हेडलाइंस हमको ज़्यादा ट्रैफिक लेकर के आएगा, जो कन्वर्जन्स लेकर के आएगा, वो हेडलाइन हमारे लिए अच्छे रहते हैं। अगर हमने दो तीन हेडलाइंस ही ऐड करेंगे तो फिर गूगल के पास ज़्यादा ऑप्शंस नहीं रहते हैं, और अगर हम बहुत सारे हेडलाइंस ऐड करेंगे तो गूगल के पास बहुत सारे ऑप्शंस रहेंगे और उसके बेसिस पे वो हेडलाइंस को सेलेक्ट करेगा, यूज़र के सामने दिखाएगा और यूजर्स अगर क्लिक करके पहुंच रहा है तो हमारा रिलेवेंसी स्कोर भी बढ़ जाएगा। नाउ सी गाइज, यहाँ पर मैं हूँ और ये डेस्कटॉप, ओके, इस पर अगर देखोगे तो डेस्कटॉप का प्रीव्यू हमको इसका भी दिखाई दे रहा है। सो इन दिस वे हमने क्या किए, चार एड ग्रुप बनाए हैं और वो चार एड ग्रुप हमारे रेडी टू पब्लिश भी है। ओके, सो अब ये मैंने कैंपेन का बजट भी ऐड किया है, सभी चीज़ें हो गई है और मेरा कैंपेन यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने किस तरह से सेट किया है। सो सी गाइज, बहुत ही अच्छे से हमारे एड ग्रुप दिखाई दे रहे हैं। ये है हमारा कैंपेन। ओके, कैंपेन की सेटिंग्स पे चले गया और ये हमारा मैजिक ब्रिक का कैंपेन है। इसके अंदर हमने पांच एड ग्रुप बनाए हैं डिफरेंट टाइप के, तीन चार सॉरी चार एड ग्रुप बनाए हैं। लग्जरी होम्स के रिलेटेड जो सर्च करे उसके रिलेटेड लग्जरी प्रॉपर्टी हमने ऐड की है, और अगर जो अंडर कंस्ट्रक्शन होम देख रहे हैं तो उसके हिसाब से हमने अंडर कंस्ट्रक्शन होम की इंफॉर्मेशन ऐड की है, या फिर कोई बजट फ्रेंडली होम देख रहा है तो उसके हिसाब से हमने वो प्रॉपर्टी ऐड की है। ये अलग-अलग ऐड ग्रुप इसलिए बनाने पड़ते हैं कि relevant query, relevant ad copy users को दिखाई दे और हमारा एड कॉपी का रिलेवेंसी स्कोर ज़्यादा बढ़े। So I hope guys you got to know कि कैसे हम कैंपेन बनाते हैं और कैंपेन के अंदर डिफरेंट एड ग्रुप की रिक्वायरमेंट क्यों रहती है और कैसे हम वो एड ग्रुप को सेटअप करते हैं। अपकमिंग वीडियोस को हम छोटी-छोटी जो सेटिंग्स रहती है उसको डिटेल में समझ के लेंगे और बहुत ही डेप्थ हम case by case, case studies को लेकर के, लाइव एग्जांपल्स को लेकर के इन चीज़ों को समझ के लेंगे। अगर आपको ये सब चीज़ें अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आपके दोस्तों तक के इस यूट्यूब चैनल की लिंक को शेयर कीजिए। ओके, सब्सक्राइब बटन है, उस सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक कीजिए और वहाँ पर बेल आइकन भी मिलेगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए, क्योंकि जैसे बेल आइकन पे आप प्रेस करते हो तो जब भी एक नया वीडियो आएगा आपको वहाँ पर पॉपअप आएगा कि ये नया वीडियो आप तक के पहुंच गया जाएगा। Okay, so see you guys in the next video. Thanks for watching, till then bye bye.